आउज़ बिल्लाही मिने शैतान इरोजीम बिस्मिल्लाह रोख्मान इरहीम असलाम लेकूम दोस्तों मैं हूँ मुषिन दवा और आप लोग देख रहे हैं विर्चुल स्टूडंट सपोर्ट सर्विसिव यूट्यूब चैनल दोस्तों आपको एक आइकन और भी राइट साइ आवन टीचर्स ऑनलाइन दोस्तों मैं आपको पताता चलूं कि ये एक मैंने नया यूट्यूब चैनल शुरू किया है जिसके ओपर आपको काफी फारे सब्जेक्ट्स के लेक्चर्स अवेलेबल हैं जो आपके मुश्किल सब्जेक्ट हैं जिनमें आपका फाइनेंशल अक स्टूडेंट सब्जेक्ट के अंदर प्रमोट किया है मेरी तमाम दोस्तों से यही गुषारिश है कि आप मुझे उस चैनल में भी प्रमोट करें और जल्दी से आप उसका लिंक ओपन करें जो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है और इस वीडि नया लेक्टर या नई वीडियो आये तो वो आप लोगों तक पहुंच सके और आप उससे सीख सकें दोस्तों आज की यह जो मेरी वीडियो है वो एसी ओ फोर विर फोर मैनी जेरियल एकनॉमिक्स की जो हमारी अफाइनमेंट नंबर वन है उस हवाले से है बहुत सारी मुझ की अफाइनमेंट्स बनानी होती है उसके साथ साथ फिर और भी जॉब भी करता हूं तो इसलिए लेट हो जाता है तो हमारी जो आज की हमारी असाइनमेंट है इस यह 404 की उसका मैनेजरियल एकनॉमिक्स की उसके हम स्लूशन की बात करेंगे तो सबसे पहले देख लेते हैं के हमारी उस असाइनमेंट की रिकोर्मेंट्स किया है तो रिकोर्मेंट्स के अंदर हमें दिया हुगा कंपिटीशन इस सब्जेक्ट तो ओल्वेस ओपन तो देटिबेट इन रहल्ट केर और फॉर्मसोटिकल आर नो एक्स्टैशन पाइस कंपिटिशन इव डॉक्स एप्र इंटरनेशनल पार्टनर्ट और डिस्टिपिशन सेलिंग ऑफ तको मैनिफेक्टिरिंग ऑफ शुगर एलियन प्रोडेट्स दूरिंग पास्टियर फिरोजन्स फोल्ड 7 मिलियन यूनिट ऑफ सर्जिकल प्रोडेक्ट एक प्राइफ ऑफ 13.50 फाट्रोटल डेविन्यू ऑफ 85 तो 5 मिलियन के हमें जो है उन नह ने बताया है के हमारी जो है पास्ट य पिछले साल की सेल वह हमारी है 7 यूनिट्स की जो सर्जिकल प्रोडक्स है उनकी 25 जो है वो तेरा ही शरिया 50 है टोटल देविन्य जो है फ्रॉम दिशेल वो है हमारे पाप पिचासी मिलियन दूरिंग दे कुरॉंट ये मजूदा साल के अंदर फैल यूनिट ऑफ फ्रोडक्स यूनिट टो 4.6 मिलियन और इस साल जो सेल है वो साथ मिलियन से कम होके 4.6 मिलियन रह गई है और कंपेटिटर प्राइस कट आफ जो हमारे कंपेटिटर हैं उन्होंने अपनी प्राइस कम कर दिया है फ्रॉम 12.95 से 10.50 पर यूनिट कर दिया है यह तो है हमारा केस अब इसकी रिक्वाइर्मेंट क्या है इसकी रिक्वाइर्मेंट पर दोस्तों हमने कल्कुलेट करनी है क्रॉस प्राइस इलासिसिटी ऑफ डिमांड फार सर्जिकल प्राइक्ट पहली रिक्वाइर्मेंट दूसरी रिक्वाइर्मेंट क्या है मार्केटिंग डिरेक्टर ऑफ सर्जिकल सिस्टम इस फिरोजन प्रोजेक्ट दैट यूनिट सेल विल बी रिकवर फार 4.6 मिलियन यूनिट 25.8 मिलियन उन्हों ने जो है वो काफियत तक रिकवर कर ली ये सेल और अब जो है वो पांच है यहां 8 मिलियन पे पहुंच गये हैं if the surgical system reduce their own price from 13.50 to 12.50 per unit calculate the surgical system applied arc price elasticity of demand के पहले के अंदर हमने cross price elasticity of demand calculate करनी है और in the second requirement we have to calculate the arc price elasticity of demand इसके बाद दोस्तो हमें एक केस और दिया गया है जो के है पैल से जो refrigerator company है उस हवाले से पैल provides itself innovative home appliances towards the modern consumer with the start of winter season tell has announced 2% discount of the average price refrigerator sold during the month of October in the in an effort to reduce exceed end of the model year inventory customer response was widely authenticated with unit sale rising by 20% over the previous month level और जो उनकी sale है वो 20% rise हो गया है as compared to the previous month यह हमें एक और केस दिया गया है और in this case we have to calculate the point elasticity of demand for refrigerator for the month of August और हमने calculate करना है profit maximization price per unit is पहले है तीस चैसो marginal selling cost अब देखें इसके नदर तीन तो हमने जो है वो elacicities calculate करें cross price elasticity, arc elasticity है और दूसरा है हमारी point elasticity और last में हमने profit maximization price जो है वो calculate करें है मतलब चार requirement है इसकी दो question है हम चलते हैं जी पहले हमने इन सारी requirements को देख लिया यह है हमारी managerial economics की assignment की requirement तो चलिए दोफ्तों अब हम इसके solution की तरफ चलते हैं और उसमें जो पहला question है उसको देखते हैं उसके solution को देखते हैं पहले question के अंदर हमने जो है जो है जो उसकी requirement number A है मतलब पहली requirement है उसके अंदर हमने calculate करनी है cross price elasticity of demand अब cross price elasticity of demand calculate करने के लिए दोस्तों हमारे पाफ जो formula है वो है change in quantity demand from product A divided by change in price of product B के हमने quantity demand के अंदर जो change आई है percentage change वो find करनी है और फिर percentage change in price वो जो change आई है वो हमने find करनी है अब देखें हमारे पाफ फर्जिकल product है ठीक है अब हमारे पाफ जो पहली product है वो fail जो है वो हमारे पाफ 7 million है ठीक है और यहां पे मैं नीचे calculation तो यहां पे नहीं show करता due to the left time कि मारे पाफ जो time है वो बिल्कुल कम रह गया तो इसलिए मैं जल्दी से यहां पे आपको answer show कर देता हूं तो वो बैने यहां पे 34.28 और 18.91 उसको divide किया है तो हमारे पाफ जो जवाब आया है वो एक इशारिया आठ एक यह हमारा जवाब है अब इसको मैंने calculate कैसी किया है वो मैं आपको explain कर देता हूं कि यह पहले हमने मैंने निकाले है चेंज perfect day change in quantity demand from product A अब देखें पहले हमारे पाफ जो है वो seven million है फिर हमारे पाफ जो है वो change कर हो कई है four point six million तो आपने करना क्या है जब हमने change निकाल ली हो perfect day in change निकाल ली हो तो हम क्या करते हैं कि हमारी है total जैसे हमरे पाफ seven उसमें से माइनस कर देंगे हम 4.6 million और उसको फिर हम डिवाइड कर देंगे 7 million के उपर तो हमारा जो है perfect change in quantity demand आजाएगा अब दूसरी जो बात है इसके अंदर लिखा हुआ है percent change in the price of product B अब देखें हमारी जो price है उसकी हमने percentage change find करनी है कि कितने percentage जो है उस price के अंदर जो है वो तब्दील ही आई है क्योंके crop price एलाफ safety of demand के अंदर हम यही करते हैं कि हम product A की जो है quantity percentage change ले लेते हैं और दूसरी product B की जो है वो percentage price change ले लेते हैं तो इसमें हमने जो है price देखें हमारे पर 12.95 एक competitor के थी उसने change करके 10.50 कर दी अब 10.50 तो इनके दर्मियान जो फार्क है वो हमने calculate करना है तो वो हम कैसे calculate करेंगे 12.95 माइनस 10.50 और उसको divide करेंगे 12.95 के साथ तो हमारे पास जो है उसका जवाब आ जाएगा अब देखें हमारे पाफ perfect change in quantity जो है वो 14 शरीया 28 आ गई और perfect change in price जो है वो हमारे पाफ 18 शरीया 91 आ गई जब हमने 34 शरीया 28 को जो है 18 शरीया 91 के साथ डिवाइड गया तो हमारे पाफ जो जवाब है वो एक शरीया 81 आ गया और ये है हमारी cross price elasticity of demand अब इस तरीके से हमारी जो है पहली requirement पूरी हो जाती है question number 1 की अब हम चलते हैं अपनी दूसरी requirement की तरफ अब जो दूसरी requirement है उसके अंदर हमें बताया गया है कि हमने calculate करनी है और price elasticity of demand अब और price elasticity of demand का जो formula है वो चेंज in quantity divided by change in price और multiply by average price और फिर divided by average quantity अब ये मैंने कैफे निकाली है ये निकालने के लिए दोफ्तों हमने क्या करना है अब देखें पहला जो है वह है change in quantity वो तो आप निकाल लेंगे अफ़ानी के साथ के साथ तो million में से 4.5 million minus करेंगे तो आपके पार change in quantity आजाएगा अब change in price वो आप कैसे निकालेंगे वो आप निकालेंगे कि हमारी जो change हो रही है price वो देखें 13.50 से 10.50 पे पहुंच गई है तो यह आपकी change in price आजाएगा और उसको हमने अपफ में multiply करना है average price और average quantity के साथ अब average price हम कैसे करेंगे अब average price करने के लिए देखें हमने जो है दोनों price देखें एक price हमरपा 13 शरीय पचाफ है दूसरी हमरपा 10 शरीय पचाफ है हम इन दोनों को जमा करेंगे और दो पर तक्सीम कर देंगे उसके बाद अगर हमने average quantity निकाल ली है तो वो देखें हमरपा 7 million है और 4.6 million है हम इन दोनों values को जमा करेंगे और average quantity निकाल देंगे उसके बाद जब हमारे पाफ यह फारी वेल्यूज आ जाएंगे तो हम formula के अंदर पूट करेंगे माइनफ हमारे पाफ जो है 12,000,000 वो हमारे चेंज इन quantity आ गई डिवाइड़ बाइड बाइज इन प्राइ enough 3 निकलता है तो आप लोग यह चारों चीज़े calculate करके आपने full calculation के साथ इसका जवाब लिखना है तो इस तरीके से हमारा question number 1 का B part भी solve हो जाता है अब हम बात करेंगे हम अपने दूसरे case की या question number 2 की question number 2 की अंदर हमने क्या करना है हमें पहली industries के बारे में बताया गया है और हमारी जो पहली requirement हमसे पूछी गई है वो भी एक elasticity है अब elasticity है वो है point elasticity of demand अब इसका जो formula है q2 minus q1 divided by q1 multiply by 100 divided by p2 minus p1 divided by p1 multiply by 100 अब यह मैंने कैसे फारी चीवें calculate किया हम देखें हमें फिरफ इस assignment जो part b है question 2 है उसका जो है case वो बहुत मुश्किल है मैंने बहुत सारे time लगा के और समझ रहे में और मुझे खुद इतना पढ़ना पढ़ा इतना मुझे आए तक किसी assignment के लिए नहीं पढ़ना पढ़ा जितना इस एक question के लिए पढ़ना पढ़ा है वो क्या है अब देखें इसमें हमें जो quantity दी गई है वो दी गई है 20% और जो हमें ऊपर अनॉंस्ट किया डिसकाउंट वो price जो अनॉंस की गई है वो है 2% तो हमने अगर change निकालना हो तो वो 0.20 जो है हमारे पास quantity का आ जाएगा और 0.2 जो है वो हमारे पास आ जाएगा price का यह आपने खुद calculate कर ल Q2 है वो हमारे पास point यह 20% है और Q1 जो है वो हमने इसको ऐसे ही ले लिया मतलब black छोड़ लिया इसलिए अब Q2 जो है वो minus point 2 कैसे आया point 2 जो है 20% को अगर हम 100 से divide करते हैं तो हमारे पास point 2 आता है और यह minus point 02 कैसे आ गया तो यह वाला जो 2 है इसको अगर हम 100 के साथ and discount वाले को तो वो हमारे पास minus point 02 आ जाता है तो जब हमने point 20 को divide किया minus point 02 के साथ तो हमारे पास जवाब है point elasticity of demand का वो आ गया minus 10 तो इस तरीके से हमारा जो case number 2 है उसका जो A part है वो B solve हो जाता है इसके बाद बाद आ जाती है जी हमारे इसी case की और उसका जो जुज है B B part जिसके अंदर हमने calculate करना है profit maximization price अब उसका formula क्या है mc into e, e, e से मुराद यहां पर elasticity है divided by e, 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 e से मुराद भी elasticity है और plus 1 और bracket 1 अब mc से मुराद है marginal cost हमें इसके अंदर जो है वो cost जो है Pell Industries वाले case के अंदर वो हमें बताई गई है 3600 ठीक है अब यहां पर हमने क्या करना है हमने जो है elasticity वो हमने पिछले point के अंदर निकाली हुई है ए जूब के अंदर इसी case के Pell वाले case के तो यहां पर marginal cost जो हमें question के अंदर दी ही गई है वो हमने marginal cost लेकी 3600 divided by minus 10 minus 10 वो elasticity है जो हमने पिछे calculate किया divided by minus 10 वो ही elasticity और plus 1 इसको जब हमने further solve किया तो यह हमारे पास जो जवाब आता है वो आता है 34000 तो इस त्रीके से दोस्तो हमने अपनी पूरी assignment जो है वो solve की है इसमें मैंने आपको question A पहले बताया जिसके अंदर हमने cross price elasticity of demand calculate की जिसका जवाब 1.81 उसके बाद हमने फिर उसके B part के अंदर price arc price elasticity of demand calculate की जिसका जवाब जो है वो minus 3 आ गया और उसके बाद जो है आपने case 2 देखा case 2 के अंदर जो है हम लोगोंने point elasticity of demand और फिर उसके बाद जिसका जवाब minus 10 आया उसके बाद हमने उसका profit maximization price calculate की जिसका जवाब जो है के solution के अंदर add कर लें दोस्तो एंड पर फिर मेरी वही गुजारिश है कि जे हो दोस्त मेरे चैनल पर नहीं है वो जल्दी पे मेरा YouTube पर जो दूसरा जो है आपको solution provide करता रहूंगा जो idea solutions मैं share करता हूं वहाँ पर दोस्तों आपको CS 101 के lecture available है MGT 101 के available हैं CF 201 के हैं MGT 201 HTML के हैं आप दोनों चैनल को subscribe करें और व्यादा से व्यादा मेरी वीडियो को देखें ताके मुझे भी कोई आप लोगों से benefit हाफिल हो और मैं इसी तरह अपनी full dedication के साथ आप लोगों के लिए मिहनत करता रहा हूं दोस्तों मिलते हैं अगली किसी एक का final solution के साथ या GDB solution के साथ उफवकर तक के लिए मौफिन भाई को इजावत दीजिए थैंक यू अरी मच्छ दोस्तों अलाहाफिव कर दो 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 कर दो